हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एड दोपहर से शुरू हुए जेन्यू के परदर्शन में शाम तक हो गया बावाल पुलिस ने मार्च रोका तो छात्रों की पुलिस से होई जड़प पुलिस ने शात्रों को बस में दूसी जगाशिप्ट किया जेन्यू मार्च में टीचर भी शामिल रहे हिंसा के दोशियों पर एक्शन की मांग है और वी सी एम जगदीश को हटाने की मांग कर रहे हैं शात्र जेन्यू हिंसा के विरोध में दिल्ली के सेंट इस्टिवन कॉलिज के चात्रों का परदर्शन पांत सो चात्रों ने क्लास का बाइकोट किया यूपी के अलिगण में हिंदू आर्मी ने पोस्टर लगाए लिखा ना फिल्म छपाग देखेंगे और ना देखने देंगे छपाग फिल्म की हिरोईन डीपिका पादुकों ने जेन्यू में हिंसा का विरोध किया था निर्भया के चार दोशियों में से एक विने ने सुप्रीम कोर्ट में क्यूरिटी पेटिशन दायर की 22 जनवरी को फांसी के लिए जारी डेथ वरंट पर रोक की मांग की दिल्ली में स्पेशल पुलिस ने ISIS के तीन संदिग्द आतंकियों को गिरपतार किया राजिस्तान के चुरू में बड़ा सड़ा खासा हुआ बस और वैन के टक्कर हो गई वैन में सबार सभी आठ लोगों की मौत नोईडा के अस्पताल के बेस्मेंट में आज आग लगने से हरकम मच गया आनन फानन में मरीजों को बाहर जमीन पर लिटाया गया कोई हताहत नहीं दिल्ली के पटपडगंज इंडरस्ट्रिल एरिया में आज आग से मजगे आणकम प्रिंटिंग प्रेस में आग लगने से एक की मौत दाउद इब्राहिम के करीबी एजाज लकड़ावाला को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया 25 से ज़्यादा मामलों में थी तलाश सियाचिन पहुँचे नए सेना प्रमक जनरल मनोज मुकुन नर्वने जवानों का होसला बढ़ाया यूपी में 14 IPS अफसरों का तबादला नोएडा के SSP वैभव किर्शन सस्पेंड विवादित वीडियो सामने आने पर हुई कार्रेबाई उत्तरभारत के तीन राज्ये बर्व में ढखे हिमाचल प्रदेश, उत्रखंड और जम्मु कश्मीर में पहाडों पर बर्वारी हुई हिमाचल प्रदेश के पांच हिल स्टेशनों पर इस सीजन की सबसे ज़्यादा ठंड है कलपा के नोव डलहोजी और श्रिमला में तापमान माइनस में पहुँचा हिमाचल के मनाली में बर्व की मोटी चादर में ठख गया हिडिम्बा मंदिर सैलानियों की बल्ले बल्ले हुई उत्राखन में बर्वारी ने लगाया ब्रेक रुद्र परियाग मासूरी बागेश्वर समेत कई जगा खुब बर्सी बर्व राष्टे बंध होने से ज़्यादा दिकत जमुर कश्मिर में भी पहाड इलाके बर्व में दवे हैं डोडा में इस सीजन की ताजा बर्वारी हुई उत्राखन की रुद्र परियाग में बर्वारी के बीच भक्ती देखी मा चामुंडा देवी की डोली गाहवालों ने गीत संगीत के साथ विदा की अमेरिका इरान तनाव का महोनी की उम्मीद में आज बाजार पर असर दिखा शेर बाजार 500 अंकों की बढ़त के साथ खुला कच्चा तेल भी थोड़ा सस्ता इरान ने मिसाइल अटैक टार्गेट के फोड़ जारी कर कहा निशाने सही थे अमेरिका का फिर भी इनकार सिचुएशन रूम से राश्पती टरंप की तस्वीरे सामने आए